जैसे ही सर्दियाँ शुरू होती हैं, हर किसी की किचन से आने लगती है पराठों की खुशबू। तो आज मैं लेकर आई हूँ मेरी किचन में मूली के पराठे, और वो भी एक ट्विस्ट के साथ। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी, ढेर सारी परतों वाला मूली का पराठा, और जो ना फटेगा ना फैलेगा। तो चलिए फटाफट से रेसिपी आप सबके साथ शेयर करती हूँ, और अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके कमेंट करके बताइएगा आपको कैसे लगे ये मूली के पराठे। मैं यहाँ पर ले रही हूँ मूली मोटी वाली। आप जब भी मूली के पराठे बनाएं तो हमेशा इस तरह की मोटी मूली लें। और साथ में ले रही हूँ एक गाजर। मूली के पराठे में आप गाजर ज़रूर डालिए। गाजर डालने से होता क्या है, टेस्ट भी बढ़ जाता है, और बच्चे जो शिकायत करते हैं ना कि मूली का पराठा नहीं खाएंगे, वो जो कलरफुल हो जाता है ना ऑरेंज और वाइट, बच्चे बहुत शौक से खाते हैं इसको। अब हमें इसको छील लेना है, तो बहुत ज़्यादा नहीं, मैं इस तरह से चाकू से इसको हल्के से निकाल रही हूँ छिलके को, और दोनों चीज़ों को, गाजर को भी और मूली को भी हम इसी तरह से छीलेंगे। तो मैंने गाजर और मूली साफ़ कर ली है। इन दोनों चीज़ों को हमें मोटे लच्छे से ग्रेट करना है। तो यहाँ पर ये देखिए, मैंने बहुत छोटी सी गाजर ली है और गाजर को भी मैं उसी तरह से साफ़ कर रही हूँ जिस तरह से मैंने मूली को साफ़ किया है। और इस तरह से साफ़ कर लीजिए, क्योंकि रेसे वगैरह जो ऊपर रह जाते हैं गाजर और मूली में, वो पराठे में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो यहाँ पर मैं इस तरह से ले रही हूँ एक ग्रेटर, मोटा वाला कद्दूकस मैंने यहाँ पर लिया है जिसके मोटे छेद हैं, और उससे हम इनको ग्रेट करेंगे। इससे लच्छे बड़े-बड़े आते हैं और जब आप पराठा खाएंगे तो आपको लगेगा कि हाँ, आप मूली का पराठा खा रहे हैं। और बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी है, इसको बिना झंझट बहुत जल्दी बनाएंगे। मैं इसे लंच बॉक्स के लिए तैयार कर रही हूँ, तो ये फटाफट वाली रेसिपी है जो लंच बॉक्स में आप बनाकर अपने बच्चों को दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कर लिया है मूली को ग्रेट, और अब हम इसमें कुछ चीज़ें मिलाएंगे। तो पहले क्या करेंगे, मूली में होता है बहुत ज़्यादा पानी, और इस पानी को हमें मतलब निचोड़ लेना है। तो इस तरह से दोनों हथेलियों के बीच में रखकर आप इस पानी को निकाल लीजिए। पानी को हम बिल्कुल भी नहीं फेंकेंगे, क्योंकि जो मूली के गुण है ना, वो तो पानी में ही रह गए। तो इसको हम इस्तेमाल करेंगे बाद में, लेकिन हमें स्टफिंग में पानी नहीं चाहिए। तो यहाँ पर पानी मैंने साइड में कर लिया है और मूली को इस तरह से बड़ी सी परात में निकाल कर रख लिया, जिसमें हम आटा वगैरह गूंदते हैं। और अब इसमें हम कुछ चीज़ें मिलाएंगे, बेसिक सी चीज़ें हैं बस। ये गाजर वगैरह है, थोड़ा सा आप जब सब्ज़ी वगैरह लेने जाते हैं तो गाजर वाजर ले लीजिए, थोड़ा सा अच्छी लगती है। और ये डाली मैंने एक हरी मिर्ची महीन कट करके, थोड़ा सा लहसुन मैंने ग्रेट किया था और अदरक ग्रेट किया था। मूली के पराठे थोड़े से ठंडे होते हैं, ठंडी तासीर मानी जाती है, इसीलिए मैंने यहाँ पर गाजर डाली है और लहसुन और अदरक डाली है। ढेर सारा डाल दीजिए हरा धनिया। कलरफुल लंच बॉक्स होगा, बच्चों को बहुत पसंद आएगा, हेल्दी होगा तो हमें भी अच्छा लगेगा। अब मैंने यहाँ पर डाला है amchur powder, थोड़ी सी कसूरी मेथी और अब ले रहे हैं यहाँ पर अजवाइन। तो मूली में अजवाइन ज़रूर डालिए, अजवाइन से अच्छा सा टेस्ट आता है। और ये रेसिपी ना इंस्टेंट वाली है, कोई नहीं है कि आपको स्टफिंग में बहुत मेहनत पड़ेगी। थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डाल दीजिए, हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है मैंने। नमक लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, तो नमक ले लिया और यहाँ पर ले रही हूँ मैं कलर के लिए haldi powder. थोड़ा सा यहाँ पर haldi powder मिक्स किया और अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। ऑयल डाल रही हूँ मैं, ऑयल ज़रूर डालिए दो चम्मच, बहुत ज़्यादा नहीं। अब यहाँ गया गेहूँ का आटा और साथ में थोड़ा सा बेसन। आप अगर एक कटोरी भरकर गेहूँ का आटा ले रहे हैं तो दो चम्मच उसमें बेसन ज़रूर ऐड कीजिए। और अब इन सभी चीज़ों को हमें बिना पानी डाले ही गूंदना है। पहले हम इसको इस तरह से मिक्स कर लेते हैं, फिर पानी की ज़रूरत होगी तो हम इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा वही जो मूली का पानी हमने निकाल के रखा है, इस तरह से छिड़कते जाएंगे आटे में और सॉफ्ट सा डो बना लेंगे। बहुत ज़्यादा टाइट नहीं बनाना है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं बनाना है। आप इसको इस तरह से मीडियम बना लीजिए। और ये देखिए हमारा आटा बनकर तैयार हो गया है, लग गया है। तो यहाँ पर बिना झंझट के मूली के पराठे बनेंगे। थोड़ा सा तेल लगा देते हैं और रख लेते हैं साइड में तवा। मैं बच्चों के लंच बॉक्स के लिए ये बनाती हूँ और ये बच्चों को बहुत अच्छे लगते हैं। आप स्टफिंग भर के बनाएंगे तो बच्चे थोड़ा सा नापसंद करते हैं कि मूली मूली आ जाती है, पर इस तरह से बनाएंगे तो उन्हें बहुत पसंद आएगा ये लंच बॉक्स। थोड़े से काले तिल और हरा धनिया मैंने ले लिया है। अब बनाते हैं ढेर सारी परतों वाला मूली का पराठा। तो इस तरह से आप एक बार बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी और यम्मी लगता है, साथ ही झंझट भी नहीं है। तो यहाँ थोड़ा सा सूखा आटा लिया और जो आप आटे का पेड़ा लेंगे थोड़ा सा बड़ा लीजिए। वैसे भी हम पराठा जब बनाते हैं तो थोड़ी सी लोई ज़्यादा लेते हैं ना आटे की। और इसको इस तरह से पूड़ी जैसा बेल लीजिए, जैसे पतली सी रोटी पूड़ी हम बनाते हैं तो इसको हमने बेल लिया। अब हम पूरे में लगाएंगे ऑयल। तो यहाँ पर ऑयल, घी जो भी आप चाहते हैं वो लगा लीजिए। और इस तरह से चाकू से लगाया मैंने बीच में कट।
फोल्ड करते जाइए और लगाते जाइए ऑयल इस तरह से। हर लेयर में लगाएंगे ना, आठ परतों वाला पराठा बनकर तैयार होगा और यकीन मानिए टेस्ट बहुत ही लाजवाब आएगा। ये देखिए, मोड़ दिया ना मैंने। और अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको इस तरह से पकड़कर इस तरह से दबा दीजिए। ये देखिए, हो गई ना। पहले हमने इसको जिस तरह से बनाया और ये देखिए तो इसमें आ गई ढेर सारी लेयर। सूखा आटा लगाइए और इसको जितना पतला, जितनी मर्जी आप पतला बेल लीजिए, ये मूली का पराठा टेस्ट लाजवाब देगा और ना फटेगा ना इससे मूली की स्टफिंग बाहर आने वाली है। बताइए आप, इससे ज़्यादा इजी आपको मूली का पराठा मिलेगा कहीं? ये देखिए, बढ़िया सा तैयार हो गया ना। थोड़ी सी ऊपर से यहाँ पर काले तिल डाल दीजिए और इस तरह से हरा धनिया धनिया की पत्ती डाल दीजिए, हल्का सा बेलन लगा दीजिए ताकि ये चिपक जाए। आप चाहें ना तो इसको और फोल्ड करके तीन कोने का फिर से कर सकते हैं, तिकोना पराठा बना सकते हैं। तो इससे ना और ढेर सारी परतें इसमें आ जाएंगी। ये देखिए, देखने में लग रहा है ना कलरफुल, क्योंकि इसमें गाजर है, मूली है, हरा धनिया है। तो ये टेस्टी और यम्मी सा पराठा बच्चों के लंच बॉक्स के लिए रेडी हो रहा है। यहाँ पर मैंने गरम तवे में इसको डाल दिया है। पराठा आप जब भी बनाएं तो पहले उसको रोटी की तरह सेक लें उलट पलट कर तवे पर। इससे होता क्या है, जब आप इससे उलट पलट कर इस तरह से सेक लेंगे ना तो ये एक तो कच्चा नहीं रहेगा और दूसरा ये कुरकुरा बनेगा, सॉफ्ट रहेगा अंदर से, बच्चे तोड़ेंगे और ऊपर से रहेगा ये क्रंची। तो मैं यहाँ पर इसमें घी लगाती जा रही हूँ इस तरह से और इसको सेक लिया है मैंने। ये पराठा ना आप सर्दियों में बनाइए, ख़ास तौर से मूली वगैरह, अच्छी मूली तो सर्दियों में ही आती है, मोटी सी जो जिसके पराठे वगैरह बनते हैं। तो ये देखिए कुरकुरा करारा पराठा बनकर तैयार हो गया है। फटाफट से हम सारे पराठे सेक लेंगे और इसको बच्चों के लंच बॉक्स में पैक कर देंगे। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये टेस्टी टेस्टी से मूली के पराठे कैसे लगे। तो यहाँ मैंने सॉस लिया है, हरी चटनी ली है टमाटर की, और लीजिए हमारे पराठे हो गए हैं रेडी। तो यहाँ पर आप देखिए, ऐसा नहीं है कि हमने डाल के बेल उसमें सब गूँथ दिया है तो आपको स्टफिंग नहीं दिखेगी, स्टफिंग पर्याप्त होती है उसमें। और ये देखिए, ये देखिए, खा देख कर ही खाने का मन कर रहा है ना कि बस मिल जाए और खा लें। तो इसमें बेसन ज़रूर डालिए मूली के पराठे में और गाजर ज़रूर डालिए, इससे मूली के पराठे का स्वाद चार गुना बढ़ जाएगा। तो इसको चटनी के साथ, सॉस के साथ या फिर दही के साथ, चाय के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं। और बच्चों के लंच बॉक्स में आप इसको ऐसे ही दे दीजिए, उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, उन्हें ऐसे ही पसंद आएंगे। तो रेसिपी पसंद आई हो तो सब्सक्राइब प्लीज़।